Hello friends, my name is Kavita and आज मैं फिर से एक वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आज का मेरा टॉपिक है कि difference between refraction and reflection. अब इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, refraction और रिफ्लेक्शन के बीच में। तो आइए समझते हैं हम इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। तो इनको दोनों को समझने से पहले मेरी जो कंडीशन है इज़ that कि जो हमारी हमने जो सरफेस ली है, हमने जो ये हमारा प्लेन लिया है, जिस प्लेन पे आकर के हमारी रेज टकराएँगी, ये जो प्लेन है हमारा, ये हमारा स्मूथ सरफेस है, स्मूथ है ये, ठीक है, रफ सरफेस नहीं है, ये स्मूथ सरफेस है। अब सबसे पहले हम समझते हैं कि रिफ्लेक्शन क्या होता है। रिफ्लेक्शन के लिए आपको सबसे पहले ये दिख रहा होगा कि ये प्लेन मैंने लिखा हुआ है, जिस चीज़ पे, जिस प्लेन पे आकर के जो इंसिडेंट रेज हैं उस पर आके टकराएँगी, जिस सरफेस पे आकर के टकराएँगी, उस सरफेस को बोला जाता है प्लेन, ओके। और perpendicular to this plane, perpendicular to this plane मतलब ये वाली जो लाइन है, ये वाली लाइन इज़ कॉल्ड नॉर्मल, इसको नॉर्मल कहा जाएगा। अब जो इंसिडेंट रेज हैं जब वो आके टकराएँगी इस प्लेन पर तो इसको बोला जाएगा इंसिडेंट रे, और ये एक नॉर्मल के साथ में एक एंगल बनाएँगी जिसको बोला जाएगा एंगल ऑफ इंसिडेंट। और जब सेम प्लेन से बाउंसिंग बैक होगा लाइट रेज का तो this will be called as the reflected ray. ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी, मतलब रिफ्लेक्ट हो रही है, सेम प्लेन से टकरा करके सेम मीडियम में वो रिफ्लेक्ट होकर के जा रही हैं, तो उसको बोला जाएगा रिफ्लेक्टेड रे। और ये भी नॉर्मल के साथ में एक एंगल बनाएँगी, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अब ये जो दोनों के दोनों हैं रिफ्लेक्शन के केस में, एंगल ऑफ इंसिडेंट और जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, ये दोनों के दोनों सेम रहेंगे, मतलब angle of incident will be equal to the angle of reflection, ठीक है। अब इसका एक एग्जांपल देखते हैं रिफ्लेक्शन का, कि जो आपकी इमेज फॉर्मेशन है, जो कि मिरर के अंदर आपकी जो इमेज फॉर्मेशन बनती है उसी को आप रिफ्लेक्शन बोलते हैं, क्योंकि जो भी आपकी इमेज बनती है वो सेम प्लेन से टकरा करके आपको सामने दिखाई देती है, आप एज इट इज़ उसमें मिरर में दिखाई देते हैं कि ये मैं हूँ, ठीक है ना। और जो सेकेंड एग्जाम्पल है कि आपकी जो भी इमेज फॉर्मेशन होती है स्टिल लेक पे, स्टिल लेक का मतलब है कि वो फ्लो नहीं कर रहा है, उसमें पानी, वो ठहरा हुआ है, ठहरे हुए पानी की लेक के ऊपर जब आपकी इमेज फॉर्मेशन बनती है तब उसे भी आप रिफ्लेक्शन बोलेंगे, क्योंकि वो सेम प्लेन से टकरा करके रिफ्लेक्शन जो है आपके सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये था, it is all about the reflection. Now we will discuss about the refraction. अब रिफ्रैक्शन क्या होता है? रिफ्रैक्शन की सबसे पहली कंडीशन ये है कि इसमें bouncing back of the light rays in the same medium नहीं होता है। इसके लिए आपको दो मीडियम्स की ज़रूरत है। एक मीडियम है आपका रेयरर मीडियम, जिसको कि मैंने एम वन से डिनोट किया हुआ है, और दूसरा आपका जो मीडियम है वो मैंने किया हुआ है एम टू, जो कि मैंने लिखा हुआ है डेंसर मीडियम। अब यहाँ पर मैं let us consider an example कि जो डेंसर मीडियम है वो मैं मान लेती हूँ कि वाटर है यहाँ पर, ठीक है। और जो यहाँ पर मैंने ऊपर वाला जो रेयरर मीडियम लिखा हुआ है, वहाँ पर जो है मैं एग्जांपल लेती हूँ कि एयर है मेरा, क्योंकि एयर जो है वो थोड़ी सी कम डेंस होती है, डेंस उसका refraction जो इंडेक्स है वो थोड़ा सा कम होता है क्योंकि उसका डेंसिटी उसकी कम होती है। वाटर जो है वो डेंस माना जाता है एयर से क्योंकि उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, ठीक है। अब जो इसमें भी सेम चीज़ें हैं, इसमें भी ये वाला जो लाइन है, ये वाली लाइन जो आ रही है जिस पे कि इंसिडेंट रे टकरा रही हैं, इसको प्लेन बोला जाता है, ठीक है। और जो परपेंडिकुलर टू the plane है ये वाली लाइन, ये हमारे पास नॉर्मल है। अब इंसिडेंट रेज जब आकर के इस प्लेन पे टकराएंगी तो उसकी जो लाइट रेज हैं उनकी थोड़ी सी बेंडिंग होती है। अब वो बेंडिंग टुवर्ड्स the normal भी हो सकती है और अवे फ्रॉम the normal भी हो सकती है। टुवर्ड्स the normal कब होगी? जब वो रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ आएगा उस टाइम पे। अभी देखो आपको टुवर्ड्स the normal ऐसे समझ आएगा जैसे कि ये इंसिडेंट रे है, इसको जाना तो ऐसे स्ट्रेट था, ठीक है ना, जाना स्ट्रेट था, लेकिन ये हल्का सा जो है नॉर्मल की तरफ बेंड हो रहा है, ठीक है ना, ये हल्का सा इतना जो है बेंडिंग जो है इसकी हो रही है नॉर्मल की तरफ, ठीक है ना। तो ये वाली लाइट रेज हमारे पास आ रही है हल्की सी बेंडिंग होकर के। तो इंसिडेंट रे जो है हमारी जब रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ आती है तो वो हल्का सा टुवर्ड्स the normal bend हो जाती है। और इसी तरीके से जब वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम, मतलब वही एम वन, एम वन हमारा रेयरर मीडियम था, तो वही रेयरर मीडियम में जब वो दोबारा आएगी, अब वो डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ आ रही है, तो वो जाना तो इसको इस तरीके से स्ट्रेट था, ये इस तरीके से स्ट्रेट जाना चाहिए था, लेकिन ये हल्का सा जो है अब ये टुवर्ड्स the normal नहीं बेंड हो रही है, अब ये away from the normal bend हो रही है। मतलब bending of the light rays आपकी हो रही है जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है, ठीक है। This is called refraction, phenomena of refraction, okay. अब refraction की हम दो एग्जाम्पल समझते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग। सबसे पहला तो आप लोगों ने सभी ने रेनबो बनते हुए देखा होगा अपने बचपन में, ठीक है। अब जो लाइट रेज हैं, मेरा सबसे पहले सवाल ये है कि जो सनलाइट है वो वाइट कलर है, लेकिन रेनबो पे, रेनबो में आपको जो है सेवन कलर्स दिखाई दे रहे हैं, वो किस वजह से? उसका जो मैजिक है वो है refraction, कि refraction हो रहा है। जैसे मान लो कि ये हमारे पास वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, अब इस एक वाटर ड्रॉपलेट की तरह काफ़ी सारी थाउजेंड्स ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स आपके एयर के अंदर होंगी। अब जब वो वाटर ड्रॉपलेट्स के ऊपर, जैसे कि इस वाली सरफेस पे, इस वाली सरफेस पे आकर के जैसे ही वो सनलाइट टकराएगी तो उसने क्या है, मीडियम चेंज किया। जब मीडियम चेंज करेगा तो refraction होगा, यही चीज़ याद रखना हमेशा, मीडियम चेंज होगा तो refraction होगा। जब वो लाइट रेज इस प्लेन पे आकर के टकरा रही हैं और जब वो अंदर उसकी हल्की सी बेंडिंग हो रही है, जब वो मीडियम चेंज कर रहा है तो refraction हो रहा है उसके अंदर। और जैसे ही वो सेम ये वाला जो प्लेन है, इस वाले प्लेन से जब वो टकरा करके बाउंसिंग बैक हो रहा है तो उस टाइम पर उसकी रिफ्लेक्शन हो रही है, क्योंकि वो सेम मीडियम में जा रहा है रिफ्लेक्ट होकर के, ठीक है। यहाँ पर रिफ्लेक्शन हुआ, अब वो इस वाले प्लेन से फिर वापस टकरा करके वापस दूसरे मीडियम में जाएगा, इस मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहा है, तो उस टाइम पर उसका जो होगा वो refraction होगा। और जब वो बाहर निकल जाएगा तब वो हल्का सा जब बेंडिंग होगा उसका तो उसमें कलर्स दिखाई देंगे।
ठीक है, यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कलर्स जो हैं वो बने हुए दिखाई देंगे और जो रेनबो है उसमें सेवन कलर्स होते हैं, आपको सेवन कलर्स आपको अपीयर होते हैं, यही होता है रेनबो में। ठीक है, अब जो सेकंड एग्जांपल हमारा है वो है स्विमिंग पूल का। स्विमिंग पूल का मैंने यहाँ पर एग्जांपल इसलिए लिया है क्योंकि जो स्विमिंग पूल है आप लोगों ने देखा होगा कि जो उसकी गहराई है वो जितनी एक्चुअल में उसकी गहराई होती है उससे आपको वो थोड़ा सा शैलो दिखाई देता है, कम गहरा दिखाई देता है। वो किस वजह से? वो refraction की वजह से। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक लिया है पानी का ग्लास, ये कांच का ग्लास मैंने यहाँ पर लिया है और इस कांच के ग्लास में आप ये देख सकते हैं कि मैंने जब ये पेन को डिप किया है, इसकी जितनी एक्चुअल लेंथ है वो पानी के अंदर वाली जो पेन है उसकी अ, मतलब थोड़ी सी लेंथ आपको कम दिखाई दे रही है, वो refraction की वजह से दिखाई दे रहा है। क्योंकि यहाँ पर refraction मतलब एक मीडियम से जब वो एयर से वाटर की तरफ जा रहा है तो हल्का सा जो है बेंडिंग इस पेन की आप देख सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया था कि जो लाइट रेज हैं वो जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती हैं तो वो टुवर्ड्स the normal या फिर अवे फ्रॉम the normal हल्का सा बेंड होती हैं। तो यही चीज़ें यहाँ, वही चीज़ यहाँ पर हो रही है कि जो ये पेन है जब हम देख रहे हैं इसको एक मीडियम से दूसरे मीडियम में तो ये हल्का सा बेंड हो रहा है और इसकी जो लेंथ है वो हमें हल्की सी कम दिखाई दे रही है इसकी एक्चुअल लेंथ से। ठीक है, तो ये, ये फिनोमिना होता है हमारा refraction और इसी refraction की वजह से आपको स्विमिंग पूल की भी जो गहराई है वो हल्की सी कम दिखाई देती है जितनी एक्चुअल में उसकी होती है। अब चलो हम कंक्लूड करते हैं हमारे टॉपिक को। मैंने इसमें लिखे हुए हैं कुछ डिफरेंसेस रिफ्लेक्शन का और refraction के कुछ डिफरेंसेस लिखे हैं, तो हम वन बाय वन उन डिफरेंसेस को देखते हैं और समझते हैं। सबसे पहला मैंने लिखा हुआ है कि रिफ्लेक्शन जो होता है वो है bouncing back of the light. Bouncing back मतलब सेम प्लेन के अंदर जब लाइट रेज जो इंसिडेंट रे है और रिफ्लेक्शन रे है जब सेम प्लेन के अंदर बाउंस बैक हो जाती है तो उसको रिफ्लेक्शन बोला जाता है। refraction की तो कंडीशन ही है कि उसका मीडियम, हमें दो मीडियम चाहिए होते हैं, medium one and medium two, rarer और डेंसर मीडियम। ठीक है, तो उस टाइम पर उसकी बेंडिंग ऑफ द लाइट होती है, ना कि बाउंसिंग बैक। यहाँ पर बेंडिंग ऑफ द लाइट होता है और रिफ्लेक्शन में बाउंसिंग बैक होता है। सेकंड जो पॉइंट है हमारे पास वो है कि वही सेम पॉइंट फर्स्ट वाले में मैंने रिपीट कर चुका है, वही सेम पॉइंट मैं यहाँ पे दोहरा रही हूँ कि वो सेम प्लेन के अंदर रिफ्लेक्ट होकर के रिटर्न होता है सेम मीडियम में। यहाँ पर जो है मीडियम चेंज किया जाता है, लाइट जो है वो ट्रैवल करती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में। अब जो सेकंड हमारा जो इसका पॉइंट है वो है कि जो लाइट है एक बार रिफ्लेक्ट होने के बाद वो ट्रैवल करती है अलग-अलग डायरेक्शन में, लेकिन जो उसकी स्पीड होती है वो सेम होती है। मतलब ये जो है यहाँ पर कितनी भी आप इंसिडेंट रेज इस तरीके से शो कर दो, मतलब जैसे ये प्लेन है उसके ऊपर आप ये नॉर्मल है और इस पर आप कितनी भी आप लाइट इंसिडेंट आप इंसिडेंट करवा लो, लेकिन वो जो है इस तरीके से रिफ्लेक्ट होंगी, लेकिन उनका जो स्पीड है वो सेम रहेगा, ठीक है। और इसी तरीके से थर्ड पॉइंट इसका है कि एक बार जब लाइट रे रिफ्लेक्ट, रिफ्रैक्ट होती है तो वो डिफरेंट डायरेक्शन में तो भले ही ट्रैवल करती है, लेकिन उसकी जो स्पीड है वो भी वेरी करती है, और उसी स्पीड वेरी की वजह से वो टुवर्ड्स द नॉर्मल या फिर away from the normal bend हो जाती है, ठीक है ना। अब जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो है कि जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के अंदर जो हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंट है वो हमारा एंगल ऑफ refraction के रिफ्लेक्शन के इक्वल होता है। सॉरी, बाय मिस्टेक मैंने refraction बोल दिया। एंगल ऑफ इंसिडेंट जो है वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंट जो है वो एंगल ऑफ refraction नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर हमारी बेंडिंग हो रही है लाइट रेज की, ठीक है, टुवर्ड्स द नॉर्मल या फिर away from the normal. So this is for all, this is for all today. और आप लोगों को मेरा ये टॉपिक कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और, अ, thank you.